नमस्ते। आज मेरे साथ फिर से shyam manav साहब हैं।
नमस्ते।
मैंने आपसे आग्रह किया था कि भाई इस इस तरह के विषय जिस जो थोड़े आ, आम जन से इररिस्पेक्टिव ऑफ क्लास, वो मतलब समाज के जो वंचित वर्ग है वहां से लेके और समाज का ऐसा वर्ग जिसके पास सब कुछ है वहां तक इसने इसने समाज को जकड़ा हुआ है। और उस पे कुछ कुछ अगर आप shyam manav जी जैसे कुछ लोग अगर मिल जाएं और उस पर कुछ बातें हम लोगों को समझाएं तो समाज की एक बड़ी मतलब समाज समाज को आंखें खोल देने का एक बड़ा काम होता है। shyam जी, आज थोड़ा एक जो फेथ एंड कॉन्फिडेंस, विश्वास, श्रद्धा, क्योंकि एक मेरा विश्वास है, एक मेरा सचिन तेंदुलकर के ऊपर विश्वास है, मेरा धोनी के ऊपर विश्वास है कि तीन नंबर पे आएगा देश तो वो खेलेगा ही खेलेगा।
हम्म। हम्म।
और फिर एक मेरी श्रद्धा कहीं हो जाती है जो उन सबको तोड़ देती है कि अगर ये है तब तो ये कुछ ना कुछ करेगा ही।
हम्म।
और उसको हम आज नहीं कह रहे हैं क्योंकि बहुत से लोगों का है कि अगर ये है तो मुमकिन है, वो है तो मुमकिन है, इस तरह की बातें करते हैं। तो थोड़ा इसको हमारे दर्शकों को डिफाइन कर दीजिए कि ये मतलब जो अंधविश्वास और फिर अंधविश्वास कैसे उससे रिलेटेड है, वो जरा लोगों को समझ में आ जाए।
हम्म। जी। जी।
जी।
अ, सभी धर्मों का जो अभ्यास किया जाता है वो चार विषयों में खासतर किया जाता है। एक है फिलोसॉफी, तत्वज्ञान, दूसरा है psychology, मानसशास्त्र, तीसरा है एंथ्रोपोलॉजी जिसे हम कहते हैं मानव वंश शास्त्र, और चौथा है जिसे हम सोशियोलॉजी कहते हैं, समाजशास्त्र। बाकी भी काफी विषयों में इसका अध्ययन होता है, लेकिन ये चार प्रमुख विषय हैं जहां पर धर्म इस विषय का बहुत गहराई से अध्ययन होता है। और हम सभी जानते हैं कि यूनिवर्सिटीज की एक डिसिप्लिन होती है, उसके अनुसार इसकी व्याख्या की जाती है। सभी धर्मों ने फेथ ये प्रक्रिया मानी है, जिसे हम श्रद्धा कहते हैं, संस्कृत में, मराठी में, हिंदी में भी श्रद्धा कहते हैं। आ, ये श्रद्धा फेथ प्रक्रिया जो जो आज एग्जिस्टिंग धर्म है उन्हीं सभी धर्मों ने मानी है, इसलिए उसकी एक कॉमन व्याख्या की गई है। जिस व्यक्ति पर हमारी श्रद्धा है वो हमसे बहुत बड़ा है ऐसा माना जाता है, चाहे वो धर्म ग्रंथ हो चाहे वो ही व्यक्ति हो। धर्म ग्रंथ लिखने वाला भी व्यक्ति होता है तो इसलिए उस पर श्रद्धा होती है, तो हमसे वो श्रेष्ठ है। दूसरी बात, उसका शब्द प्रमाण हमने मानना चाहिए, जिसे हम शब्द प्रामाण्य संस्कृत में कहते हैं। यानी उसने कहा वही शब्द प्रमाण है, अलग से किसी प्रमाण की आवश्यकता नहीं है। तीसरी बात, उससे बारे में कोई शंका नहीं लेनी है, डाउट मन में नहीं लाना है।
तीसरी बात हो गई। चौथी बात, उसकी कभी चिकित्सा नहीं करनी है। ये चार इंग्रेडिएंट्स जहां पूरे होते हैं उसको श्रद्धा प्रक्रिया कहते हैं। श्रद्धा ये शब्द नहीं है, फेथ ये शब्द नहीं है, ये एक प्रक्रिया है। अभी श्रेष्ठ मानने में तो कोई दिक्कत नहीं है, हम किसी को भी श्रेष्ठ मान सकते हैं, हमसे उम्र से छोटा है ऐसे व्यक्ति को भी हम बड़ा मानते हैं अगर वो बहुत विद्वान है या किसी बात में बहुत हमसे बड़ा है तो। लेकिन शब्द प्रमाण मानने का मतलब क्या है? मैंने अगर कल कहा आपको कि मैं इंद्र भगवान से मिलने गया था, स्वर्ग में गया था, वहां अमृत पीकर आया, वहां के अप्सराओं का डांस देखकर आया, और आपने मुझे सवाल पूछा भाई इसके प्रमाण क्या है, तो मैं कहूंगा कि मैं कहता हूं यही प्रमाण है, मेरा शब्द यही प्रमाण है, मुझे कोई भी दूसरा प्रमाण देने की आवश्यकता नहीं है। इसको कहते हैं शब्द प्रामाण्य। यानी जो हमारा गुरु है, जिसे जिस, जिस पर हमें श्रद्धा रखनी है, उसका शब्द ही प्रमाण है, अलग से किसी प्रूफ की आवश्यकता नहीं है। उसके बारे में हमें डाउट भी नहीं लेना है, शक भी नहीं करना है, शंका भी नहीं लेनी है, और उसी के साथ में उसकी चिकित्सा भी नहीं करनी है। तो इसलिए हमारे श्रद्धा का रूपांतरण कब अंधविश्वास में हो जाता है ये हमें ही पता नहीं चलता है, जिसे हम आस्था कहते हैं, क्योंकि आस्था प्रक्रिया में ही andhashraddha की जड़ें हैं। यानी जिसके परिणाम अच्छे हो गए वो फेथ है, जिसके परिणाम बुरे हो गए वो अंधविश्वास है, सुपरस्टिशन है, ऐसा हम कह सकते हैं। लेकिन अच्छे परिणाम और बुरे परिणाम ये सामने के व्यक्ति को समझ में आते हैं, उस व्यक्ति को समझ में नहीं आते हैं जो श्रद्धा रखता है। इसलिए इसकी सबसे बड़ी दिक्कत है कि अंधविश्वास की प्रक्रिया और विश्वास की प्रक्रिया ने, जिसे हम श्रद्धा कहते हैं उसकी बात मैं कह रहा हूं, फेथ की प्रक्रिया एक ही है। इसीलिए एक कहावत निर्माण हुई है कि हमने श्रद्धा रखनी है लेकिन आंखें खोलकर रखनी है। मराठी में उसको कहा जाता है कि डोळस श्रद्धा ठेवली पाहिजे, यानी हमने आंखें खोलकर हमेशा देखना चाहिए। मैं इस शब्द का हमेशा स्वागत करता हूं, मैं शब्दों के लिए कभी लड़ाई करते नहीं बैठता हूं। मैं कहता हूं कि ठीक है, आपको श्रद्धा रखनी है तो लेकिन आंखें खोलकर श्रद्धा रखिए। कम से कम आपके सामने अगर कोई प्रमाण आ जाए कि जिसके आधार पर सामने का व्यक्ति, हम जिस पर हमने श्रद्धा रखी है, जिस गुरु पर हमने श्रद्धा रखी है, वो गलत है हमारे ध्यान में आएगा, तो हमने उसको, उसके ऊपर की हमने श्रद्धा बदल देनी चाहिए। इसे कहते हैं विश्वास प्रक्रिया। यानी ये दो शब्द है, फेथ जो कभी अडिग होता है, कभी हिल नहीं सकता है, और दूसरा होता है बिलीफ। हमारे जीवन में जो आम इंसान जीता है वो विश्वास के बिना जी ही नहीं सकता है।
भाई मुझे आप पर विश्वास है, मैं और आप तो पर्सनली कभी मिले नहीं एक दूसरे से, इसके बावजूद हम एक दूसरे पर विश्वास रखते हैं, संबंध रखते हैं, एक दूसरे का सहकार्य करते हैं, एक दूसरे का सहकार्य लेते हैं।
जी जी
तो ये सभी बातें हमारे जीवन में हम करते हैं। लेकिन जब मुझे बुरा अनुभव आएगा तो मैं अपना विश्वास बदल लूंगा। इसी ढंग से अगर आप सही मायने में डोळस श्रद्धा रखना चाहते हो, यानी इसका मतलब आंखें खोलकर श्रद्धा रखना चाहते हो, तो इसमें कोई हर्ज नहीं, लेकिन प्रमाण आने के बाद में हमने उसको बदलना चाहिए। फिर हम इसे अंधविश्वास किसे कहते हैं? जो बात सच नहीं है इसके बावजूद हम उस पर विश्वास रखते हैं, उसको हम अंधविश्वास कहते हैं। ये दो शब्द है, एक है अज्ञान, मुझे जानकारी नहीं है इसलिए अज्ञान है, मेरी जानकारी का अभाव है, या तो पूरे ह्यूमन बीइंग को ही जानकारी नहीं है, पूरे मानव जाति को जानकारी नहीं है, या फिर मानव जाति को जानकारी है लेकिन मेरे जानकारी के अभाव के कारण मुझे जानकारी नहीं है। इसके बावजूद अगर मुझे वो चीज पता नहीं है तो मैं इसको अज्ञान कहता हूं। अंधविश्वास ये होता है कि जिसकी जानकारी होने के बावजूद हम पुराने किसी बात को पकड़ कर रखते हैं जिसका अस्तित्व नहीं है, जो बात सच नहीं है, इसके बावजूद हम उसे मानते हैं, उसे हम अंधविश्वास कहते हैं, सुपरस्टिशन कहते हैं। मुझे लगता है अभी फेथ प्रक्रिया, बिलीफ यानी विश्वास रखने की प्रक्रिया, वो हमारे जीवन का हिस्सा है, उसको हम छोड़ नहीं सकते। लेकिन हमारे सामने जब भी कोई अलग प्रमाण आएगा तो हम अपने विश्वास को बदलेंगे। इस ढंग से हम हमारे जीवन में जीने का तय कर सकते हैं। और सुपरस्टिशन, इसकी हमने अभी अच्छे ढंग से व्याख्या की है जो हमारे सामने आई है।
जी। मैं मैं shyam जी थोड़ा एक दो चीजें मेरे मन में है उसको मैं पूछ लूं। जो छोटा बच्चा होता है उसका अपनी माँ के ऊपर पूर्ण विश्वास होता है, और वो शायद इतना होता है कि अगर वो आग की तरफ भी जा रहा है और माँ कहे कि चले जाओ तो वो चले जाने को तैयार रहता है।
हम्म।
उसको लगता है कि मैं, माँ कह रही है तो मेरा पूर्ण। लेकिन जैसे जैसे आदमी बड़ा होने लगता है, उसकी अपनी बुद्धि काम करने लगती है, उसको फिर समझ में आने लगता है कि नहीं ये तो आग है, मैं नहीं जाना चाहिए। मैं इस बात को इसलिए कह रहा हूं कि जैसे ये हम सब लोगों ने प्रक्रिया देखी है, हम सब लोग उससे बड़े हुए हैं, लेकिन फिर भी इस डिफरेंस को पकड़ नहीं पाते हैं। जैसे मैं गणेश जी ने दूध पिया, अब भाई उस दिन तो इतने ज्यादा लोग गणेश जी को दूध पिला रहे थे, मैं बंबई में था कि मुझे भी, मैं भी उसमें लगा कि हाँ भाई कैसे ये खड़े होके कहें कि नहीं नहीं कहाँ दूध पी रहे हैं, ये तो सब दूध। वो जरा एक गणेश जी ने दूध पिया, अंधविश्वास, अफवाह, ये सब मिला जुला जो एक समाज को हमें कई बार देखते हुए भी हम मौन स्वीकृति दे देते हैं, हम बोलते नहीं। मैं थोड़ा इस पे भी आपसे समझना चाहूंगा।
जी। अ, थोड़ा गणेश जी दूध पीने का सवाल डायरेक्टली रिलेटेड है मुझसे, इसलिए मैं कह रहा हूं।
गणेश जी जिस दिन मुंबई में दूध पी रहे थे, दिल्ली में भी शुरू हुआ सुबह सुबह। और मुझे दिल्ली के टीवी से फोन आया कि आपको दिल्ली आना है, लेकिन मैं बहुत थक गया था, बहुत लंबा टूर कर कर आया था। उन दिनों में सादे फोन होते थे घर में।
जी, जी।
मुंबई के कमिश्नर पीकेबी चक्रवर्ती, उनका मुझे फोन बार बार आने लग गया। मैंने फोन उठाया, वो मुझ पर बरस पड़े कि कितने टाइम से हम फोन कर रहे हैं आपको, एक घंटे से लगातार आपको फोन कर रहे हैं, क्या कर रहे थे? मैं बोला सोया था, अभी अभी मैं आया हूं, सोया हूं। फिर उन्होंने कहा कि रेड अलर्ट मुंबई पुलिस ने घोषित किया है, हर जगह दूध पी रहे हैं। मैंने बोला दिल्ली में भी यही हुआ था शुरू, इसलिए मुझे पता चला चला था। फिर मैंने कहा कि मैं यहीं बैठता हूं क्योंकि मैं बाहर आ जाऊंगा तो आपसे मेरा संपर्क होना मुश्किल हो जाएगा, मैं कहता हूं उतनी बातें कीजिए। उन्होंने अपने एक डीसीपी को मेरे साथ में लगा दिया। डीसीपी साहब को मैंने कहा कि मूर्तियां बदली है क्या? नहीं बोले सर वो तो पहले ही हमने सबसे देख लिया है, मूर्तियां वही हैं, मंदिरों में पुराने रहती थी। मतलब मुंबई के ज्यादातर मंदिरों में संगमरमर मूर्तियां हैं। हाँ बोले, मतलब इसलिए आसान है समझना। सीधी सी बात है कि दूध कोई कोई भी मूर्ति पी नहीं सकती है। अब दूध नीचे इकट्ठा होता है और आपको लोगों के सामने ये प्रूव करना है। तो सबसे पहले डीसीपी साहब मुझसे झगड़ बैठे, क्या बोले आपका किसी चीज पर विश्वास नहीं है। मैंने कहा सर जी आप मुझे जानते हो, मैं कोई भी बात प्रमाण के बिना तो कहता नहीं हूं, और प्रमाण तो आपको ही निर्माण करना है। कमिश्नर साहब ने कहा है वैसा हम करेंगे, अगर मैं झूठा साबित हुआ तो आप जाहिर तरीके से कह दीजिएगा कि मैंने कहने के बावजूद भी मैं झूठा साबित हुआ। मैंने उनको हिदायत दी कि आप खुद मत कीजिए, पुजारी के माध्यम से जो भी फूल मालाएं वगैरह गणपति पर लटकी है वो पूरी, यानी जो भी मंदिर है वहां पर जो लटकी है, क्योंकि केवल गणपति नहीं पी रहे थे, सभी पी रहे थे, यानी सभी मूर्तियां पी रही थी, तो वो निकाल दीजिए।
जी। हाँ।
और लोगों को दूध पिलाते वक्त चम्मच जो होता है वो टेढ़ा मत करने दीजिए, क्योंकि जब तक वो टेढ़ा नहीं करेंगे तब तक वो दूध उसमें से बाहर नहीं आएगा, चम्मच से बाहर नहीं आएगा। और फिर चम्मच से दूध नीचे आएगा, वो नीचे मूर्ति से खिसक कर नीचे जमा होते रहेगा। 20-25 लोगों ने एक बार मूर्ति को दूध पिलाया इस ढंग से, क्योंकि आप ज्यादा समय तो रोक नहीं पाओगे, ज्यादा से ज्यादा आधा मिनट रोक पाओगे, फिर भी वो चम्मच टेढ़ा करेगा ही, दूध नीचे आएगा ही। फिर उसके बाद में स्पंज में दूध इकट्ठा कीजिए और बाल्टी में डाल दीजिए, और इस ढंग से लोगों के सामने करिए। एक घंटे के बाद में उनका मुझे फोन आया, बड़े आनंद से वो कह रहे थे कि सर हमने आप पर बिल्कुल विश्वास रखकर 6-7 मंदिरों में एट ए टाइम इस ढंग से काम शुरू किया और हर जगह दूध इकट्ठा हो रहा है। मतलब आगे की क्या कर रहे हो? बोले हम सोच रहे हैं कि हर जगह बोर्ड लिखे, क्योंकि मंदिरों के पास में बोर्ड लिखने की प्रथा मुंबई में बहुत है, तो वहां पर बोर्ड लिखे गए कि मंदिर दूध नहीं पीता है, यानी मंदिर की कोई मूर्ति दूध नहीं पीती है, वो सब यहाँ पर जमा हो जाता है। और इस ढंग से मुंबई में बोर्ड लगने शुरू हुए और ये काम पुलिस, मुंबई पुलिस ने किया है, ये इन्वेस्टिगेशन पूरी तरह से। और पूरी तरह से शाम तक मुंबई में पूरी तरह से ये भीड़ थम गई थी।
हर जगह लोगों को पता चल गया था। तो इतना सुंदर काम पुलिस ने किया इसके बारे में। अब रहा सवाल हमारे मन में ये विश्वास क्यों निर्माण होता है? दो चीजें हैं। पहले माँ हम पर संस्कार जो भी करती है वो खुद अंधविश्वासी होने की गुंजाइश बहुत ज्यादा होती है, तो वो जो कहती है उस पर हम विश्वास रखते हैं। इसके पीछे का कारण भी है कि पहले पांच साल तक हमारी जो क्रिटिकल फैकल्टी होती है, विचार करने की क्षमता होती है, वो डेवलप ही नहीं होती है। पहले पांच साल तक हमें जो भी कहा जाता है, हमें जो दिखता है वो हम जैसे के वैसे स्वीकारते हैं, सौ प्रतिशत सच मानकर स्वीकारते हैं। इसलिए पहले पांच सालों में हम पर जो संस्कार होते हैं माँ बाप के माध्यम से, स्कूल के छोटा केजी वन वगैरह जो होगा वो स्कूल के माध्यम से, टीवी के माध्यम से, ये बच्चे पड़ोस में खेलते हैं, वहां बच्चों के माँ बाप बोलते हैं, बाकी के रिश्तेदार बोलते हैं, उन सब का परिणाम हम पर होता है। और पहले पांच साल तक क्या सच है, क्या झूठ है, क्या अच्छा है, क्या बुरा है, इसका विवेक हम नहीं कर पाते, क्योंकि ये फैकल्टी हमारी डेवलप नहीं होती है।
जी।
पांच साल के बाद हमारी ये फैकल्टी डेवलप होती है। हमारे माइंड में दो प्रकार की विचार करने की क्षमता होती है। हमारे ब्रेन का जो ऊपरी हिस्सा है जिसे हम सेरेब्रम कहते हैं, उसमें एक लेफ्ट हेमिस्फीयर होता है, दूसरा राइट हेमिस्फीयर होता है। ये जो लेफ्ट हेमिस्फीयर होता है वो रीजनिंग करने का काम करता है, मैथमेटिक्स का काम करता है, यानी जो भी रीजनिंग करना, तर्क करना, लॉजिक करना, मैथमेटिक्स, इन सबसे रिलेटेड जो चीजें हैं वो हमारा लेफ्ट हेमिस्फीयर काम करता है। और आर्ट से रिलेटेड, इमेजेस से रिलेटेड, कल्पनाओं से रिलेटेड, आर्ट्स यानी यहां मैं कला बोल रहा हूं, उससे रिलेटेड काम हमारा राइट हेमिस्फीयर करता है। और हमारे इमोशंस का केंद्र भी हमारा राइट हेमिस्फीयर होता है। तो बचपन से जैसे ही हम पांच साल के ऊपर होते हैं तो हम पर यह बार बार कहा जाता है कि बड़ों ने कहा वो बात सुनो, बड़ों को ज्यादा अच्छे ढंग से समझ में आता है। फिर उसके बाद में शुरू होता है हमारे धर्म ने कहा वो बात सुनो, हमारे गुरु ने कहा वो बात सुनो, उसके बारे में शक नहीं करने का, उसके बारे में चिकित्सा नहीं करने की। जो व्यक्ति चिकित्सा करता है, जो व्यक्ति शक करता है, उसे कभी भी भगवान की प्राप्ति नहीं होती है, मोक्ष की प्राप्ति नहीं होती है। और हमको बचपन से सिखाया जाता है कि जीवन का सबसे बड़ा उद्देश्य क्या है? मोक्ष प्राप्त करना, भगवान को प्राप्त करना। और इसलिए हमें बचपन से पांच साल के उम्र के पहले से ही हमें डिस्करेज किया जाता है कि जो कल जाकर आने वाली हमारी जो फैकल्टी है, जो रीजनिंग करने की क्षमता है, उसका हमने उपयोग नहीं करना है।
यानी हम जो व्यक्ति मैथमेटिक्स में बहुत होशियार होता है, वो भी अपनी रीजनिंग कैपेसिटी का उपयोग नहीं करता है। वो कॉलेज में, स्कूल में मैथमेटिक्स के लिए अपने उस दिमाग का उपयोग करता है, लेकिन आम जीवन में अपने सवालों के जवाब ढूँढने के लिए या फिर उसके सामने जो समस्याएँ आती है उसके लिए वो कभी वो रीजनिंग का उपयोग नहीं करता है। वो जो सेट कल्पनाएँ उसको सिखाई गई है, जिसके आधार पर उसका व्यक्तित्व गढ़ा गया है, वही बातें वैसे की वैसे वो स्वीकारता है। इसलिए हमारे अंधविश्वास कायम रहते हैं। एक तरफ इतना ज्ञान बढ़ने के बावजूद हमारे अंधविश्वास कायम रहते, उसके पीछे का ये कारण है। अभी ये अंधविश्वास को हम अंधविश्वास नहीं कहते, इसको हम धर्म के नाम पर, वेदों के नाम पर, भगवान के नाम पर, एक पवित्र चीज के नाम पर अपने आप पर पूरी तरह से उसको हम पकड़ लेते हैं, जकड़ कर बैठते हैं, किसी भी स्थिति में उसको छोड़ने के लिए तैयार नहीं होते, जबकि हमारे सामने कई प्रमाण आ चुके होते हैं, कई तथ्य हमारे सामने होते हैं, उसके बावजूद हम उसको नकारते रहते हैं। मुझे या फिर के, जैसे गाड़गे महाराज बहुत ही अनपढ़ व्यक्ति थे, लेकिन बहुत बड़े रैशनल व्यक्ति थे, उन्होंने लोगों का बहुत बड़ा प्रबोधन किया। उनको भी लगता था, अंबेडकर और फुले जी को भी लगता था कि जब इंसान पढ़ना शुरू करेगा, पढ़ेगा लिखेगा तो अंधविश्वास के बाहर आएगा। लेकिन पढ़ाई लिखाई के साथ में हम अंधविश्वास के बाहर नहीं आते हैं। उल्टा जितना हम ज्यादा पढ़ते हैं, जितना ज्यादा लिखते हैं, उतने हमारे अंधविश्वास को ज्यादा पकड़ कर बैठते हैं। उसका भी एक तत्वज्ञान, उसकी भी एक फिलोसॉफी हम निर्माण करते हैं। ये इसके पीछे का एक पूरा का पूरा हमारे संस्कारों के कारण निर्माण हुआ परिणाम है।
जी। आ, श्याम जी मुझे एक चीज और बताइए, क्योंकि ये बार बार कहा जाता है, जैसे आपने कहा कि भाई हम खास करके मरीजों के इलाज तो कराओ लेकिन डॉक्टर में विश्वास होना चाहिए। ये बहुत आम घरों में है कि अगर आपका डॉक्टर में कॉन्फिडेंस नहीं है तो दवा भी असर नहीं करेगी, एक। दूसरा फिर कहा जाता है कि अपने में विश्वास होना चाहिए, सेल्फ कॉन्फिडेंस, तभी आप जीवन में कुछ कर पाएंगे। और मैं एक छोटा सा उदाहरण इसलिए दे रहा हूं, मैं बहुत साधारण सा उदाहरण दे रहा हूं। कई बार सड़क पे आप कई बच्चे, मतलब वो जो सत्रह अठारह साल से लेके पच्चीस छब्बीस तीस साल तक के बच्चे हैं, वो दो पहिया वाहन जिस ढंग से चलाते हैं, आपको देख के लगता है कि ये एक्सीडेंट हंड्रेड परसेंट करेंगे, मतलब ये मरेंगे जिसको बोलते हैं।
हम्म।
अब ये उन बच्चों का कॉन्फिडेंस है, विश्वास है, क्या है, मतलब क्योंकि वो तो लॉजिक लॉजिक भी उनकी है। थोड़ा इन चीजों को भी एक रिलेट कर दिए, जैसे हम लोग को है कि हर डॉक्टर में विश्वास होना चाहिए तभी दवा काम करेगी, ये भी सिखाया जाता है।
हालांकि हम इसको दो तरीके से देखेंगे, एक है कॉन्फिडेंस और दूसरा है बेपरवाह होना। तो आपने जो बच्चों का उदाहरण लिया कि जो साइकिल चला रहे इस ढंग से, तो वो कॉन्फिडेंस तो है लेकिन बेपरवाह। फिर अनुभव से हमें सीखना पड़ेगा और ये लोग फिर अनुभव से सीखते हैं।
इंसान की विशेषता ऐसी है कि वो दूसरों के अनुभवों से सीखता है। प्राणी जगत में अकेला केवल इंसान है जो दूसरों के अनुभवों से सीख सकता है, इसीलिए हम इतना प्रगति कर पाए। हर अनुभव हमें लेने की आवश्यकता नहीं होती है। ज्ञान का मतलब क्या आता है? दूसरे कई लोगों का अनुभव यानी वो ज्ञान होता है जो अपने आप हमें प्राप्त हो सकता है, हम प्राप्त कर सकते हैं। दूसरों के अनुभवों से हम सीखते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं, उनकी टेंडेंसी कि दूसरों के अनुभवों से सीखना उनके लिए संभव नहीं होता है। वो थोड़ा सा प्राणी जगत के बेस की बात है। तो प्राणी जगत का ये बेस है कि वो हमेशा खुद अनुभव लेते हैं और बाद में ही सीखते हैं। तो कुछ लोग इस ढंग के होते हैं, तो ये बेपरवाह होने की बात है। लेकिन उसमें दूसरी जो बात आपने कही थी वो बहुत ही महत्व की बात है। हमें डॉक्टर पर विश्वास होना चाहिए। हमारे आयुर्वेद का बिल्कुल विकास नहीं हुआ। जो पुराने मेडिसिन थे, आयुर्वेद था, यूनानी था, इनका इतना विकास नहीं हुआ। हालांकि उनको मेडिसिन कर कर मान्यता है, लेकिन एलोपैथी का बहुत विकास हुआ। उसके पीछे का कारण क्या है? उसके पीछे का पहला कारण ऐसा है कि ये जो डॉक्टर पर विश्वास की बात है उसको उसमें पूरी तरह से छोड़कर मेडिसिन को डेवलप किया गया है। इसे कहते हैं सजेशन का सामर्थ्य। मेरे मन में अगर विश्वास है और मैं उस पर विश्वास रखता हूं तो उसके मुझे फायदे मिलते हैं। इसे दूसरा नाम दिया गया है प्लासिबो इफेक्ट। यानी मेडिसिन की जो टेस्ट होती है, एलोपैथी के मेडिसिन की जो टेस्ट होती है, वो प्लासिबो इफेक्ट निकालकर ही की जाती है। यानी उदाहरण के तौर पर एक नया मेडिसिन मार्केट में आ रहा है तो उसकी टेस्ट कैसी होती है? एक बहुत रिनाउंड डॉक्टर है, उसके माध्यम से सौ पेशेंट को वो मेडिसिन दी जाती है। ये मेडिसिन देने के बाद में ये फला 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 फायदे होने वाले हैं, पहले कहा जाता है, और वो मेडिसिन दी जाती है। उसी के स्तर का इक्वली लोगों का विश्वास होने वाला दूसरा डॉक्टर चुना जाता है, उसे भी वही मेडिसिन दी जाती है, उसे भी वही फायदे मिलेंगे ऐसा कहा जाता है, और वो डॉक्टर भी यही फायदे मिलेगा ऐसा रोगियों को कहता है। पहली मेडिसिन ट्रू होती है, A medicine, B medicine placebo होती है, यानी उसमें मेडिसिनल कुछ भी नहीं होता है, दिखने को रैपिंग वगैरह सेम होता है। दोनों के रिजल्ट्स नापे जाते हैं। पहले सौ पेशेंट में से अगर 90 लोगों को फायदा हुआ और दूसरे में अगर 100 में से 50 को फायदा हुआ, तो यह माना जाता है कि सेकंड में 50 को ही फायदा हुआ, क्योंकि वहां पर प्लासिबो इफेक्ट था, केवल विश्वास की बात थी, उसमें कोई मेडिसिन नहीं था। लेकिन यहां 40% लोगों को ज्यादा फायदा हुआ है। ये एक बार टेस्ट नहीं होते, बार बार होते, और इस ढंग से अगर रिजल्ट आए तो इस मेडिसिन में बहुत तथ्य है, क्योंकि 40% लोगों को ज्यादा इसका फायदा मिला है।
तो ये प्लासिबो इफेक्ट की जो बात है वो बहुत महत्व की बात है, जो मेरा दायरा है, क्योंकि अंधविश्वास के क्षेत्र में मैं काम करता हूं, उसी ढंग से sammohan प्रक्रिया मैं लोगों को सिखाता हूं, personality development के मैं वर्कशॉप चलाता हूं, लोगों के कॉन्फिडेंस बढ़ाने की इतने सालों से मैं कोशिश कर रहा हूं, उसमें काफी सफल भी रहा हूं, लाखों लोगों को उसका फायदा आज तक मिल चुका है। तो ये सब प्रक्रिया अमल में लाते वक्त मुझे ये भी ध्यान रखना होता है कि इसमें सच्चाई कहां तक है और केवल साइकोलॉजिकल इफेक्ट्स कहां तक है। इन दोनों के फर्क के बारे में बहुत अच्छे ढंग से मैं जानता हूं, इसीलिए आज तक मैं कभी पराभूत नहीं हो पाया, उसके पीछे का ये कारण है। अभी उदाहरण के तौर पर हमारे वर्ल्ड health ऑर्गेनाइजेशन ने 1955 में एक नंबर्स हमारे सामने पेश किए थे। 1955 तक हमारी मेडिसिन की काफी प्रगति हो चुकी थी। मेडिसिन सर्जरी के क्षेत्र में भी बहुत डेवलप हो चुका था, मेडिसिन के क्षेत्र में भी डेवलप हो चुका था। इसके बावजूद तब भी 55% बीमारियां ये साइकोलॉजिकली, जिसे हम कहते हैं प्रभावित होने के क्षेत्र की थी। जैसे जिसे हम केवल साइकोलॉजिकल बीमारियां कहते हैं, वहां तो psychology का पूरी तरह से बहुत प्रभाव होता है। दूसरी बीमारियां होती है साइकोसोमैटिक बीमारियां, जिसे हम मनोकायिक बीमारियां कहते हैं। जैसे हमारा ब्लड प्रेशर है, डायबिटीज है, इस ढंग की कई बीमारियां जो है काफी अलग-अलग <coughs> ढंग के स्किन डिजीजेस है, वो भी हमारे साइकोसोमैटिक बीमारियां हैं। इन सभी बीमारियों में psychology बहुत महत्व का रोल प्ले करती है। इतना ही नहीं तो हमारी जो प्योरली शारीरिक बीमारी है, जिसे हम सोमैटिक कहते हैं, वहां भी हमारी इम्यून सिस्टम बढ़ाने का काम या फिर उसको ज्यादा ताकत से क-, क-, काम करने के लिए प्रवृत्त करने का काम हमारी psychology करती है। उदाहरण के तौर पर मैं दूंगा कि जब भी हमारे ऊपर बहुत टेंशन बढ़ता है, बहुत एंजाइटी हमारी बढ़ती है, तो हमारी इम्यून सिस्टम की जो लेवल होती है वो भी बहुत लोअर हो जाती है। अगर हमारी टेंशन का प्रमाण बहुत कम है, एंजाइटी का प्रमाण बहुत कम है, तो हमारी इम्यून सिस्टम पूरे ताकत से काम करती है। यानी एक ही व्यक्ति है, उसी की इम्यून सिस्टम है, लेकिन जब वो टेंशन में रहेगा, एंजाइटी की अवस्था में रहेगा, तो इम्यून सिस्टम कम ताकत से काम करेगी। और वही जब वो शांत रहेगा, अंदर बाहर से बहुत स्वस्थ रहेगा, यानी मानसिक दृष्टि से स्वस्थ रहेगा, कोई टेंशन नहीं होगा, कोई एंजाइटी नहीं होगी, तो उसी की इम्यून सिस्टम बहुत ताकत से काम करेगी। तो इसलिए शारीरिक बीमारियों के क्षेत्र में भी psychology बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। इसलिए आपने जो कहा था कि डॉक्टर पर विश्वास होना चाहिए, इस शब्द को बहुत महत्व है। लेकिन इसका मतलब ऐसा नहीं है कि डॉक्टर पर विश्वास है इसलिए मेडिसिन लागू होगा। मेडिसिन के अपने जो गुण है उस कारण भी लागू होगा, लेकिन ये जो 50% का दायरा है, ये 50% के दायरे में 55% का दायरा जो है, उस दायरे में इसका बहुत एक महत्व है। इसलिए ये श्रद्धा प्रक्रिया के जो फायदे मिलते हैं बाबा के माध्यम से, कोई बाबा कोई भी बीमारी होगी, ये शेंगदाना यानी मूंगफली का दाना खाओ ठीक हो जाओगे, ये मूंगफली का दाना खाओ ठीक हो जाएगा। कई लोगों की बीमारियाँ ठीक हुई ऐसा वो कहते हैं। हालाँकि वो ठीक नहीं होती, लेकिन उनको यानी एक जस्ट जो रिलीफ मिलता है वो भी उनको ठीक होना लगता है। और ऐसी कुछ बीमारी है जो केवल साइकोलॉजिकल है वो ठीक भी हो सकती है। जो साइकोसोमेटिक है उनके बारे में अच्छा रिलीफ मिल सकता है, जो प्योरली शारीरिक है वहाँ भी उसको थोड़ी बहुत मदद मिल सकती है। और इसलिए इन बाबाओं का बहुत बड़े पैमाने पर जो चक्कर चलता है, बाबा हो, देवी शरीर में लाने वाले व्यक्ति हो, चाहे ज्योतिषी हो, फिर आप ये रत्न को पहनो, ये रत्न को पहनोगे तो आपकी बीमारी ठीक हो जाएगी। बीमारी रत्न से ठीक नहीं होती है। ये रत्न पहनने के कारण जो सजेशन हम स्वीकारते हैं उसके कारण अगर गुंजाइश है, साइकोलॉजिकल गुंजाइश है, तो उसका फायदा हमें मिलता है। तो इस ढंग से अंधविश्वास के क्षेत्र में इस बात का बहुत बड़े पैमाने पर फायदा उठाया जाता है। लेकिन हमारा मेडिसिन तभी प्रगत हो पाया जब हमने इस बात को समझा और उसके ऊपर हम बढ़ते गए, तभी हम मेडिसिन को इतना डेवलप कर पाए। आयुर्वेद को और यूनानी को हम इतना डेवलप नहीं कर पाए, उसके पीछे का कारण है वहाँ पर इस ढंग के क्राइटेरियाज हम नहीं लगाते। वहाँ पर किस ढंग की पीएचडी हम सैंक्शन करते हैं। हमारे मुंबई के ही एक आयुर्वेदिक यूनिवर्सिटी ने मेरी एक स्टूडेंट को पीएचडी दी है। किस बारे में? ये दवाइयाँ अगर आप खाओगे तो आपको लड़का होगा। अब किसी दवाई खाने से लड़का हो सकता नहीं, लेकिन पीएचडीज मिली। तो इस ढंग से हम साइंटिफिक पूरी तरह से इन्वेस्टिगेशन के आधार पर जो हमने करना चाहिए वो नहीं करते हैं, और इस कारण हम अपने बाकी मेडिसिन इतना डेवलप नहीं कर पाए। एलोपैथी के क्षेत्र में ये बहुत ही कड़ाई से लागू होता है, इसलिए वो मेडिसिन इतना डेवलप हो पाया है। लेकिन उसमें श्रद्धा प्रक्रिया का उपयोग कैसा होता है इसका भी एहसास हमारा बढ़ा है। और खास कर कर एक बात इसके बारे में मैं जोड़ दूँ, ये इम्यून सिस्टम का जो महत्व है वो सबसे पहले हमारे ध्यान में आया वो एड्स के कारण। एड्स में कोई एड्स कोई बीमारी नहीं है। एड्स के कारण इस दुनिया में एक भी व्यक्ति मरती नहीं है। जिसे भी एड्स होता है उसकी इम्यून सिस्टम पूरी तरह से खत्म होते जाती है। और हमारे भारतीय समाज में करीबन हर दो व्यक्ति में से एक व्यक्ति के शरीर में, जिसे हम कह सकते हैं कि टीबी, टीबी जैसी बीमारी है, दो में से एक व्यक्ति के शरीर में काफी बड़े पैमाने पर वो जंतु उपलब्ध है, जिसके कारण इंसान टीबी ग्रस्त हो सकता है। लेकिन जब तक आपके इम्यून सिस्टम स्ट्रांग रहेंगे तब तक वो डॉर्मेंट स्थिति में पड़े रहेंगे, वो आपके शरीर पर हावी नहीं होंगे, वो टीबी क्रिएट नहीं करेंगे।
जिस दिन आपकी इम्यून सिस्टम डाउन हो जाएगी उस दिन टीबी आप पर हावी होगा और फिर टीबी ग्रस्त शुरुआत के स्टेज में होगी और टीबी से आगे चलकर मरेंगे। एड्स के अभ्यास के दरमियान हमें इम्यून सिस्टम का महत्व बहुत ज्यादा अच्छे ढंग से ध्यान में आया और इसलिए ये इम्यून सिस्टम के क्षेत्र में भी हमारी psychology एक महत्व का रोल प्ले करती है। ये ध्यान में आने के कारण आपने जो वाक्य उपयोग में लाया था, डॉक्टर पर हमारा विश्वास होना चाहिए, श्रद्धा होनी चाहिए तो अधिक फायदा मिलता है, ये सब उसके वो परिणाम होते हैं।
जी।
उस वाक्य को इसलिए महत्व प्राप्त होता है।
जी, जी। shyam जी, बस चलने से पहले एक छोटा सा एक अंतिम प्रश्न। अ, जैसा माना जाता है कि जो पढ़े लिखे लोग होते हैं भाई वो ज्यादा लॉजिकल होते हैं, ज्यादा उनमें क्षमता होती है किसी भी चीज को एनालाइज करने की, एनालिटिकल ज्यादा होते हैं। लेकिन अभी हाल के दिनों में देखा क्योंकि एक, एक जो विश्वास कह लीजिए, बाबा लोगों के संबंध में हम लोग पहले भक्त बोलते थे, अंधभक्त बोलते थे, क्या पढ़ाई का इस अंधविश्वास से कोई रिलेशनशिप है कि हम पढ़ लिख ज्यादा लेंगे तो हम ज्यादा एनालिटिकल, ज्यादा लॉजिकल हो जाएंगे? या क्योंकि आज के दिनों में देखा गया कि इसका मतलब मैं जो देख रहा हूं कि इसका कोई रिलेशनशिप नहीं है। आप जितना भी पढ़ लिख लीजिए, अच्छे खासे आईआईटी और एमबीबीएस लोग भी इसमें फंस जाते हैं।
जी जी, बिल्कुल आपने सही बात कही है। आ, मैं इसके लिए बोलते वक्त हमेशा बोलता था, जब लोगों को समझाता था कि जो देहात के लोग होते हैं उनके कपड़े जैसे ठीक ढंग के नहीं होते हैं, थोड़े उबड़ दोबड़ होते हैं, कड़क स्त्री वाले नहीं होते हैं, तो उनके अंधविश्वास भी इस ढंग के उबड़ दोबड़ होते हैं। बुद्ध पर विश्वास रखते हैं, मंत्र तंत्र पर विश्वास रखते हैं, jadutona पर विश्वास रखते हैं। पढ़े लिखे लोग जरा पॉश रहते हैं, कड़क स्त्री के कपड़े पहनते हैं, सूट बूट पहनते हैं, तो उनके अंधविश्वास भी सूट बूट वाले होते हैं। वो अंगूठियों में रत्न लगाकर पहनते हैं, ज्योतिषियों पर विश्वास रखते हैं, आध्यात्मिक नाम के बाबाओं पर विश्वास रखते हैं। तो कहने का मतलब ऐसा है कि उनके भी अंधविश्वास उतने ही पॉश होते हैं, लेकिन वो अंधविश्वास होते हैं। मैं एक बहुत बड़े नेताजी से बात कर रहा था और उनको कह रहा था कि ये साइंटिफिक टेम्पर कैसे डेवलप होता है और हमारे देश में हुआ नहीं है, एजुकेशन सिस्टम ने हमने लाया नहीं है। तो मैं उदाहरण उनको दे रहा था, हमारे अब्दुल जी कलाम राष्ट्रपति जी का उदाहरण दे रहा था। तो उन्होंने कहते कहते मुझे कह दिया कि आप राष्ट्रपति अब्दुल जी कलाम जो गए सत्य साई बाबा के चरणों पर माथा टेकने के लिए राष्ट्रपति बनने के बाद में, पहला काम उन्होंने किया कि सत्य साई बाबा के चरणों पर माथा उन्होंने टेका। सत्य साई बाबा मामूली चमत्कार करने वाला एक बाबा, उनके चरणों पर। तो इतना बड़ा साइंटिस्ट कैसे विश्वास रख सकता है? ऐसा मैंने सवाल पूछा उनको। तब उन्होंने मुझे कहा कि आपने उनको साइंटिस्ट कैसे समझा? मैं जब सुरक्षा मंत्री था तब मैंने उनको चीफ बनाया था। वो केवल गुड टेक्नीशियन है, अच्छे टेक्नीशियन है, वो साइंटिस्ट नहीं है। अब ये भेद हम आम इंसान नहीं कर सकता है।
आम इंसान के लिए पढ़ा लिखा व्यक्ति है, साइंटिफिक फील्ड में काम करने वाला व्यक्ति है, वो साइंटिफिक व्यक्ति है, वैज्ञानिक है, ऐसा हम मानते हैं। पढ़े लिखे व्यक्तियों के अंधविश्वास क्यों कायम रहते हैं, उसके पीछे के दो कारण हैं। पहला कारण तो मैंने आपको बता दिया, हमारी फेथ प्रक्रिया, उसमें किसी के बारे में यानी हमारे गुरु के बारे में, हमारे धर्म के बारे में शंका नहीं लेनी है, शक नहीं करना है और चिकित्सा नहीं करनी। फिर एक दूसरा वाक्य हम, हमको बचपन से जो थोड़ा बहुत पढ़े लिखे लोग होते हैं उनके दिमाग में डाला जाता है, जहां से विज्ञान खत्म होता है वहां से आध्यात्म शुरू होता है, जहां से विज्ञान खत्म होता है वहां से आध्यात्म शुरू होता है। इसका मतलब है कि विज्ञान के क्षेत्र के जो नियम हैं वो आध्यात्म के क्षेत्र को लागू नहीं होते। ये हमारे देश का सबसे बड़ा गड्ढा है जिसमें हम लगातार कई सालों से गिर रहे हैं। क्यों ऐसा होता है? मेरा बहुत अच्छा गहरा अध्ययन है अध्यात्म का, मैं विनोबा जी के आश्रम में रह चुका हूं। इतना ही नहीं तो मुझे खुद को सभी आध्यात्मिक क्षमताएं प्राप्त करनी थी, यानी जितना भी उसका गहरा अध्ययन करना संभव है उतना मैंने बहुत अच्छे ढंग से किया है। और मैं पूरे दावे के साथ में नहीं, आह्वान देने के और लेने के तैयारी के साथ में कहता हूं, आध्यात्म में बहुत अच्छी चीज है जो मैंने निचोड़ निकालकर personality development के वर्कशॉप में मैं बहुत अच्छे ढंग से साइंटिफिक तरीके से लोगों को सिखाता हूं। लेकिन ऐसा कोई आध्यात्म इस दुनिया में नहीं है जो विज्ञान के नियम के परे है, जहां विज्ञान के नियम लागू नहीं होते। जो भी है, विज्ञान यानी क्या है? विज्ञान यानी कोई रास्ते का कुत्ता बिल्ली तो है नहीं। ये विश्व पहले से है, ये यूनिवर्स में, इस पृथ्वी के नेचर में जो नियम है उनको जानना यानी विज्ञान। उन नियमों को हम जानते हैं और उसका उपयोग कर कर कुछ छोटी मोटी चीजें तैयार करते हैं। अभी मेरे सामने माइक है, मेरे सामने ये मोबाइल है। ये मोबाइल और माइक हमने निर्माण किया हम कहते हैं, लेकिन ये बात सौ प्रतिशत सच नहीं है। ये माइक का जो मटेरियल है वो भी पृथ्वी से हमने प्राप्त किया है, मोबाइल का जो मटेरियल है वो भी हमने पृथ्वी से प्राप्त किया है। मोबाइल के जो नियम है और माइक के जो नियम है, ध्वनि के नियम है, प्रकाश के नियम है, ये यूनिवर्स में पहले से उपलब्ध है, उसका केवल हमने उपयोग किया है, हमने कोई चीज निर्माण नहीं की है। हालांकि कोई भी चीज हम निर्माण नहीं कर सकते और उसको नष्ट नहीं कर सकते। एक का रूपांतरण दूसरे में होता है, दूसरे का पहले में होता है, इस ढंग से ये प्रक्रिया चलते रहती है। ये बात अगर हमने बहुत अच्छे ढंग से समझ ली और जान ली तो विज्ञान ऐसी चीज है जो कोई बाहर की चीज नहीं है, ये यूनिवर्सल नियम है, हर एक को लागू होते हैं। हम हमेशा एक वाक्य का उपयोग करते हैं कि एक्सेप्शन से ही नियम सिद्ध होता है। ये वाक्य सौ प्रतिशत झूठा है।
विज्ञान के नियम को कोई एक्सेप्शन नहीं होता है। जिसे हम एक्सेप्शन कहते हैं, वो नया नियम होता है। विज्ञान के नियम को कोई एक्सेप्शन नहीं होता है। ये वाक्य सौ प्रतिशत झूठा है। जो भी एक्सेप्शन हम कहते हैं, वो अलग नियम होता है, दूसरा नियम वहाँ से शुरू होता है। तो कहने का मतलब ऐसा है कि आध्यात्मिक क्षेत्र को विज्ञान के नियम लागू नहीं होते या फिर विज्ञान खत्म होता है, वहाँ से अध्यात्म शुरू होता है, ये वाक्य सौ प्रतिशत झूठा है। ये सिद्ध करने के लिए मैं गए चालीस सालों से आह्वान दे रहा हूँ, आज तक कोई भी इसे सिद्ध नहीं कर पाया। जो भी विज्ञान का रहस्य है, शायद हो सकता है हमारा अज्ञान है आज भी। हमारा अज्ञान हमेशा बड़ा होता है। जितना हमारा ज्ञान बढ़ता है, उतना अज्ञान का दायरा और बड़ा होता है, क्योंकि हमें ये पता चलता है कि भाई बहुत सी चीज़ें आज भी हमें पता नहीं जैसे पहले हम समुद्र के नीचे एक किलोमीटर भी नहीं जा पाते थे तो हमें पता नहीं था कि समुद्र के नीचे कितना है। आज दस किलोमीटर तक पहुँच गए। इसके बावजूद हमको पता है कि उससे भी नीचे समुद्र है, वहाँ क्या है आज हमें पता नहीं। हमें हमारी आकाशगंगा की बहुत अच्छी जानकारी है, कई आकाशगंगा है, इसके बारे में जानकारी है, लेकिन उसके भी आगे बड़ा विश्व ही हम जानते हैं। ये यूनिवर्स की सभी जानकारी हमें नहीं है, इसकी हमें अच्छी तरह से जानकारी है। तो अज्ञान तो हमेशा कायम रहने वाला है। अज्ञान होना ये बुरी बात नहीं है, उल्टा ज्ञान के क्षेत्र को बढ़ावा देने वाली चीज़ है। लेकिन हमें ज्ञान होते हुए भी हम अंधविश्वास में अपने आप को जकड़ रख, जकड़ कर रखते हैं, ये बहुत गलत बात है। और ये अंधविश्वास क्यों निर्माण हुए? क्योंकि ये श्रद्धा प्रक्रिया जहाँ हमने शक के लिए गुंजाइश नहीं रखी, चिकित्सा के लिए गुंजाइश नहीं रखी, और इसलिए ऐसी चीज़ों को हम पकड़ कर बैठते हैं कि जहाँ विज्ञान खत्म होता है वहाँ अध्यात्म शुरू होता है, धर्म शुरू होता है। हालाँकि धर्म हमने निर्माण किए हैं, आध्यात्म हमने निर्माण किए। जब इंसान पैदा हुआ तब इंसान की स्थिति क्या थी? वो जानवर जैसा था, उसको कपड़े पहनने की अक्ल नहीं थी, कपड़ा उसको मालूम नहीं था, भाषा मालूम नहीं थी, उसके हाथ में ताकत भी नहीं थी, उससे ज़्यादा यानी उसके पास में कोई शेर जैसे ताकतवान पंजे नहीं थे या फिर हाथी जैसा बल नहीं था, लेकिन उसके पास में एक छोटा सा दिमाग था जिसमें रीजनिंग करने की क्षमता थी। उसके आधार पर वो दुबला पतला प्राणी, ये दुबला पतला प्राणी साथ में रहकर ही जी सकता था, इसलिए उसको एक दूसरे के साथ में जीना सीखना पड़ा। और सामूहिक कृति करने के लिए अगर शिकार करनी है तो सबने मिलकर करेंगे तो जीतेंगे, नहीं तो नहीं हारे, वो खुद ही मारे जाएँगे। इसलिए सामूहिक कृति करने के लिए उन्होंने भाषा का डेवलपमेंट किया। जैसे जैसे भाषा डेवलप हुई वैसे वैसे उनके विचार करने की क्षमता बढ़ी, जैसे जैसे विचार करने की क्षमता बढ़ी वैसे वैसे भाषा ज़्यादा विकसित हुई और ये रेसिप्रोकली बढ़ते रहा।
उसके हाथ में ताकत नहीं थी, उसने एक लकड़ी पहनी, लकड़ी पकड़ी, इस लकड़ी को एक पत्थर, नुकीला पत्थर बाँध दिया, उसका भाला बनाया, चश्मा बनाया, दूरबीन बनाई। इस ढंग से नेचर का ही फ़ायदा उठाकर उसने अपने दिमाग का उपयोग कर कर आज का ये पूरा विश्व उसने निर्माण किया है। ये इंसान के विचार करने की क्षमता का फल है। ये उसी के दिमाग का हिस्सा है। और दूसरा जो हिस्सा है कि हमें जो कहा गया वैसे के वैसे स्वीकार हो, ये भी हमारे दिमाग का हिस्सा है। दोनों का संतुलन अपने बहुत अच्छे ढंग से रखेंगे, तभी हम बहुत अच्छे ढंग से विकास कर पाएँगे। जिस कारणवश हमने पूरा ये मानव जाति का विकास प्राप्त किया, रीजनिंग के आधार पर, सवालों के जवाब ढूँढने की प्रक्रिया के माध्यम से, ऐसा क्यों हो रहा है, उसके पीछे का कारण क्या होगा, इसीलिए हम प्रगति कर पाए। उसी को हम अगर नकार देंगे तो हमारी सभी प्रगति रुक जाएगी। इसलिए दोनों का बहुत अच्छा संतुलन होना चाहिए। धर्म का हमारे समाज में, हमारे पूरे मानव जाति के इतिहास में एक बहुत अच्छा रोल रहा है, लेकिन अभी वो रोल बदलना चाहिए, क्योंकि आधुनिक विज्ञान के जगत में हमने अलग से कॉन्स्टिट्यूशन निर्माण की है जो धर्म के दायरे के बाहर है, उससे भी बड़ा दायरा व्यापने वाली है, उससे भी बड़ा दायरा कवर करने वाली है। तो इसलिए हमारे धर्म की डेफिनेशन आज के जमाने में बदलनी चाहिए और हमने आगे बढ़ना चाहिए। ये हमारे प्रगति का एक हिस्सा है। और हमारे भारत की कॉन्स्टिट्यूशन तो बहुत बेहतरीन कॉन्स्टिट्यूशन हमने बनाई है, तो इसलिए सभी धर्म के हिस्से उसमें आ जाते हैं सही मायने में देखे जाए तो। क्योंकि मैं इसलिए ये कह रहा था कि ये धर्म हमने निर्माण किए हैं। ये धर्म जो होते हैं उसके बारे में आप विस्तार से एक बार बात करेंगे। अभी मैं केवल इतना ही कहूँगा कि ढाई तीन हजार साल पहले हमने धर्म खुद निर्माण किए हैं। उसके पहले जो कल्चर थी वो कल्चर हमेशा अंधविश्वास को बढ़ावा देने वाली नहीं रहती थी, तब अज्ञान रहता था। कल्चर की बात ऐसी होती है, हिंदू कल्चर ही मानी जाती है, उसको आज तक धर्म कोई मानता नहीं है। कल्चर की विशेषता ये होती है कि जब भी प्रकाश आता है तो अंधेरा छट जाता है, नया प्रकाश को इंसान स्वीकारता है। लेकिन जब धर्म निर्माण होते हैं तो वो एक धर्म ग्रंथ के द्वारा पूरी तरह से बांधे जाते हैं, उसके बाहर किसी को सोचने का अवसर नहीं दिया जाता है और फिर उसमें से अंधविश्वास पनपते हैं। कल्चर की जो प्रक्रिया है, जैसे प्रकाश आएगा अंधेरा छटेगा, ये प्रक्रिया हमने हमेशा शुरू रखनी चाहिए, क्योंकि इंसान को कल्चर की आवश्यकता है। कल्चर के बिना वो जी नहीं सकता, कल्चर के बिना वो संवर्धन नहीं कर सकता। तो ये भी फर्क हमने अगर महसूस किया और उसको हमारे दायरे में हमने सम्मिलित किया तो मुझे लगता है काफी सवालों का हम हल ढूंढ पाएंगे।
जी shyam जी, वो बहुत बहुत धन्यवाद इस चर्चा में को बताने के लिए। और धर्म की जब चर्चा करेंगे तो हो क्या गया है कि धर्म आज बांध की तरह हो गया, वो हमें बांधता है, जबकि शायद मानव का विकास तो तभी होगा जब ये कोई भी बांध ना रहे, कोई भी रोक ना रहे और उसका free flow free flow of knowledge या जो भी है।
हम्म। जी जी।
मैं आपसे पूछने में मुझे ये ना लगे कि मुझे कहीं मैंने ऐसा पूछ लिया तो आपको धर्म की वजह से बुरा तो नहीं लगेगा।
जी। हम्म। हम्म।
क्यों मैं इस बात इस इस पे चर्चा फिर कभी।
जी।
बहुत बहुत धन्यवाद इस इस चीज को बताने के लिए और बहुत से लोगों के जो जो रोजमर्रा की उनके मन में आशंकाएं रहती हैं उसको दूर करने के लिए।
जी जी।
Thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद।
ओके सर, धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।